हेलो दोस्तों, tech YouTuber Avi YouTube channel के ऊपर आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आपको whatsapp में एक फीचर देखने को मिलता है whatsapp starred message का। देखिए, मैंने इस फोटो को स्टार्ट करके रखा है। देखिए, जैसे क्लिक करेंगे तो एक स्टार जैसा आता है। तो दोस्तों, इसका क्या मतलब है और दोस्तों आपको यह स्टार, जैसे आप यहाँ पर तीन बिंदु पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर भी देखने को मिलता है starred message. तो इसका क्या मतलब है, उसका क्या यूज़ है, आज की video me aapko पूरा स्टेप बाय स्टेप bataunga कि इसका क्या मतलब है और ये कहाँ पर यूज़ आएगा और whatsapp में ये ऑप्शन क्यों दिया हुआ है। तो इस video में पूरा स्टेप बाय स्टेप bataunga. Video को देखने से पहले आपने यदि अपने भाई के channel tech YouTuber Avi YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल प्रेस करें। दोस्तों, जब भी आप whatsapp में आते हैं तो मैं सबसे पहले बताता हूं कि ये starred message क्या है। आपको सबसे पहले जैसे ही किसी की चैट के ऊपर जाते हैं तो आपको चैट को ऐसे क्लिक करके रखना है। जैसे आप दोस्तों ऐसे क्लिक करके रखते हो ना message को, जैसे मैंने यहाँ पर ये कोई भी लिंक आया है, message आया है, आप क्लिक करेंगे तो ऊपर एक स्टार जैसा दिखेगा। आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए message के बीच में भी एक स्टार जैसा आ गया। और दोस्तों अब ये कहाँ जाके सेव होगा, तो आप यहाँ पर तीन बिंदु पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जाकर के स्टार्ट में जाएंगे तो यहाँ पर वो लिंक शो होगा। अब दोस्तों ये लिंक यहाँ पर शो हो गया। अब इसका क्या मतलब है दोस्तों, जब भी आपको कुछ इंपॉर्टेंट message आते हैं, फोटोज आती है, नोटिफिकेशन आते हैं, लिंक आते हैं, तो आप उसे एक जगह सेव करके रख सकते हैं। यानी रोहित की फोटो आई, Avi की फोटो आई, सोनू की फोटो आई या किसी और की फोटो आई, video आई, लिंक आया, चैट में कुछ लिखा उसने message और वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आप चाहते कि मैं उसे एक लाइन में रखूं, एक उन इंपॉर्टेंट चीज़ों का ग्रुप बना के रखूं, उन्हें एक जैसा देखूं सब जगह। तो आपको जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये फोटो आया है तो मैं यहाँ पर स्टार्ट के ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर फिर से तीन बिंदु पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पर जाऊंगा starred message पे, तो यहाँ पर देखिए वो फोटो भी सेव हो गया। यानी आप यहाँ पर देखिए Avi की फोटो, अब ये भी Avi ने लिंक भेजा या Avi ने हाई लिखा, तो, तो मैंने ये सारे स्टार्ट करके रखे तो ये एक साथ दिख रहे हैं। तो अब जो दोस्तों आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये मेरी फोटो इंपॉर्टेंट थी, इसलिए मैंने जो फोटो मुझे आई थी वो मैंने starred message में सेव करके रखी। जैसा अब इस ग्रुप में मुझे ये message आया तो मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर ओके कर दिया। तो अब दोस्तों ये message इंपॉर्टेंट है मेरे लिए, इसलिए मैंने ओके किया। अब तीन बिंदु पे क्लिक करूंगा, starred message पे क्लिक करूंगा तो देखिए जो वो message था यहाँ पर शो होने लगा कि सोशल चैट में जो भी ये message आया था इंपॉर्टेंट था, मैंने सेव करके रखा था, तो मैंने starred message पे क्लिक किया तो यहाँ पर वो शो होने लगा। तो दोस्तों इस तरह से आप starred message का यूज़ कर सकते हैं और starred message ऐसे यूज़ में आता है। और whatsapp में ये starred message का ऑप्शन इसलिए दिया है आप सबको कि भाई कोई भी आपका इंपॉर्टेंट चीज़ है आप उसे starred में, starred message में सेव करके रख सकते हैं। इसी तरह की video को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।